आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं ट्राइडेंट स्टॉक के बारे में। यहाँ देखेंगे कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक की क्लोजिंग निगेटिव रही थी, जबकि मार्केट काफ़ी आउट परफॉर्म रहा। यहाँ इसके क्वार्टरली रिजल्ट को देखें तो आप पाएंगे कि 2019 दिसंबर के क्वार्टरली रिजल्ट भी थर्टी थर्टी सेवन करोड़ के थे और इस क्वार्टर का रिजल्ट भी रहा है। उसके बाद जो हाईएस्ट प्रॉफिट रहा था क्वार्टरली बेसिस पे वो 235 करोड़ के रहे थे 2021, जिसमें कि रेवेन्यू भी देखेंगे तो हाईएस्ट एवर 1692 करोड़ के रहा था। उस समय इस स्टॉक ने काफ़ी आउट परफॉर्म किए थे, मल्टीबैगर भी साबित हुआ था। और उसके बाद देखेंगे तो continuous quarter on quarter basis पे कंपनी के रेवेन्यू गिरते हुए दिख रहे हैं और साथ में ही देखेंगे तो कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे मोर देन 50% डाउनग्रेड रहा। और इसके साथ ही यहाँ आप देखेंगे कि इस स्टॉक में एफआई ने अपने होल्डिंग को कम करे हैं और साथ में टेक्निकल ट्रेंड देखें तो पिछले वन ईयर से स्टॉक कंसोलिडेट फॉर्म में है। यहाँ डिलीवरी अभी भी अच्छी खासी मोर देन 40 टू 60% तक की दिख रही है। और ये वही लोग हैं जो इस समय इस स्टॉक में रिटेल ट्रेडर हैं जिनकी बाइंग ऊपर की एवरेज कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसा गलती नहीं करना है। जो भी लोग इस एपिसोड को देख रहे हैं और उन सभी तक शेयर करेंगे जो लगता है आपको कि इस स्टॉक को उसने होल्ड कर रखा है। यहाँ देखेंगे कि इसका जो हाईएस्ट प्राइस था इस समय 60 के आसपास का था, वहाँ से डाउन ट्रेंड रहा, उसके बाद कंसोलिडेट के बाद भी डाउन ट्रेंड दिख रहा है। एज ऑफ नाउ जो मेजर सपोर्ट है वो 33 के आसपास के प्राइस को ब्रेकडाउन करता है तो 26 और जो लास्ट सपोर्ट 20 तक के लेवल्स भी दिख सकते हैं। इस स्टॉक में तब तक लॉन्ग नहीं करेंगे जब तक कि ये स्टॉक 22 के ऊपर क्लोजिंग नहीं देती है। रिमेन ये stock consolidate in down trend form में दिखने वाला है।